आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि जब एथेनॉल के सांद्र H2SO4 के साथ में 160 से लेकर 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर जब हम इसे गर्म करते हैं तो हमें उत्पादित यौगिक का नाम बताना है, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर हमें चार विकल्प दिए गए हैं, हमें बताने कि इस अभिक्रिया में हमारा जो अभिष्ट उत्पाद प्राप्त होता है वो क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हमें एथेनॉल दिया गया है, जिसे हम एथिल अल्कोहल के तौर पर भी जानते हैं। तो ये हो गया दोस्तों हमारा एथिल अल्कोहल, जहाँ पर हमारा क्रियात्मक समूह कौन सा होता है, वो होता है हमारा OH क्रियात्मक समूह, जो कि हमारे अल्कोहल को दिखाता है। तो ये हो गया दोस्तों हमारा एथिल अल्कोहल की सूत्र, जो कि है C two H five O H, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों हमारी एथिल अल्कोहल, और इसकी अभिक्रिया किसके साथ करनी है हमें, H two S O four के साथ। दोस्तों हमारा H two S O four क्या होता है, ये होता है दोस्तों हमारा सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं, ये है दोस्तों हमारा सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है, जो कि हमें कौन से माध्यम में लेना है, ये हमें सांद्र माध्यम में लेना है। तो दोस्तों इसका जो सूत्र होता है वो होता है हमारा H2SO4, ठीक है। तो दोस्तों हमें इन दोनों की अभिक्रिया में हमें 160 से लेकर 170 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच में इसे गर्म करना है। तो दोस्तों हम इसकी रासायनिक अभिक्रिया देखते हैं कि ये अभिक्रिया किस तरह से पूरी होती है और हमें कौन से उत्पाद यहाँ पर प्राप्त होते हैं। तो दोस्तों हमारी जो रासायनिक अभिक्रिया होगी वो इस तरीके से होगी। यहाँ पर हमें क्या करना है, एथेनॉल जो कि होता है हमारा एथिल अल्कोहल, इसकी H2SO4 के साथ अभिक्रिया करानी है, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों हमारा C two H five O H, जो कि होता है हमारा एथिल अल्कोहल। तो दोस्तों हमें इसकी अभिक्रिया करानी है, वो भी किसके साथ, वो भी दोस्तों H2SO4 के साथ। तो दोस्तों यहाँ पर हम क्या लेंगे, सांद्र माध्यम में, सांद्र माध्यम में लेंगे H2SO4, ठीक है। और दोस्तों ये जो हमारा H2SO4 है वो हमारा कौन सा होगा, सांद्र माध्यम में, ठीक है। तो दोस्तों हमें यहाँ पर टेम्परेचर भी दिया गया है, वो कि कितना लेना है, 160 से 170 डिग्री सेंटीग्रेड पे, ठीक है। तो दोस्तों हम यहाँ पर जब 160 से लेकर 170 डिग्री सेंटीग्रेड में जब हम इसे गर्म करते हैं तो हमारा जो बनने वाला उत्पाद होता है वो होता है दोस्तों हमारा CH2, ठीक है, और ये होता है CH2 double bond CH2, ठीक है। और ये हमारा क्या होता है दोस्तों, ये हमारा जो है डबल बॉन्ड के कारण से इसका नाम क्या हो जाएगा, ये हो जाता है हमारा, ये होता है हमारा एथिलीन, ठीक है। तो ये हो गई दोस्तों हमारी एथिलीन की संरचना, और साथ में हमें यहाँ पर क्या प्राप्त होता है, ये होता है हमारे जल के अणु। तो ये दोस्तों ये अभिक्रिया इस तरह से पूरी होती है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हमें अभिष्ट उत्पाद के तौर पर क्या प्राप्त हुआ है, वो है C H two C S two, ठीक है, जो कि होता है दोस्तों हमारा एथिलीन, ठीक है। तो हम कहते हैं ये हमारा एथिलीन की संरचना है, ठीक है। अगर दो, दोस्तों मैं इसे विस्तृत तौर पे बनाऊं तो ये इस तरीके से बनेगी, यहाँ पर कार्बन कार्बन के बीच में द्विबंध और यहाँ पर दो हाइड्रोजन है, तो ये इस तरीके से एक हाइड्रोजन यहाँ पर, इस तरह से एक हाइड्रोजन यहाँ पर और इसके साथ में एक हाइड्रोजन और इसके साथ में एक हाइड्रोजन, जो कि हमारे चार हाइड्रोजन इस तरीके से व्यवस्थित होते हैं। और यही दोस्तों हमारी क्या कहलाती है, एथिलीन की संरचना कहलाती है, ठीक है। उसी तरह से दोस्तों ये हमारा क्या है, ये हमारे जल के अणु है, ठीक है। और साथ में दोस्तों यहाँ पर हमें जल के अणु प्राप्त हो रहे हैं, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जब हमारा C two H five O H जब दोस्तों H2SO4 की उपस्थिति में जब हम इसे 160 से लेकर 170 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करते हैं तो हमारा जो अभिष्ट उत्पाद बनता है वो बनता है हमारा एथिलीन और साथ में जल, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर हमारा एथिलीन जो है वो अभिष्ट उत्पाद के तौर पर यहाँ पर प्राप्त हो रहा है, ठीक है। तो दोस्तों हम अब अपने ऑप्शंस को देखते हैं कि कौन सा विकल्प हमारा सही है। सबसे पहला विकल्प दिया गया है दोस्तों हमें एथिल हाइड्रोजन सल्फेट। तो दोस्तों यहाँ पर तो क्या है, हमारा एथिल हाइड्रोजन सल्फेट है और दोस्तों हमें यहाँ पर अभिष्ट उत्पाद के तौर पर प्राप्त हुआ है वो है एथिलीन। तो हम कह सकते हैं कि ये विकल्प हमारा गलत है। उसी तरीके से हमारा दूसरा विकल्प है दोस्तों है डाई एथिल ईथर। तो यहाँ पर ईथर क्रियात्मक समूह दिया गया है, तो हम कह सकते हैं कि ये ऑप्शन भी हमारा गलत है। उसी तरीके से दोस्तों तीसरा विकल्प दिया गया है जो कि हमारा एथिलीन, और दोस्तों हमें यही अभिष्ट उत्पाद के तौर पर प्राप्त हो रहा है, तो हम कह सकते हैं कि ये हमारा बिल्कुल सही विकल्प है, ठीक है। उसी तरीके से हमें चौथा विकल्प दिया गया है जो कि है एसिटल्डिहाइड। तो दोस्तों हम जानते हैं एसिटल्डिहाइड क्या होता है, इसका जो सूत्र होता है दोस्तों वो होता है हमारा C H three C H O, जहां पर क्रियात्मक समूह होता है सी एच ओ। और दोस्तों ये हमें जो ये यौगिक है ये हमें इस उत्पाद के तौर पर प्राप्त नहीं हो रही है, तो हम कह सकते हैं कि ये भी हमारा गलत उत्तर है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि हमें जो ऑप्शन सी दिया गया है जो कि है एथिलीन, ये हमारे प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये प्रश्न समझ आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।